हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा नेक्स्ट यूनिट। तो स्टूडेंट्स आज का हमारा यूनिट क्या है, Thermal Properties of Matter. तो क्लास 11th का ये जो चैप्टर है Thermal Properties of Matter, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए, specially for your CBSE, HP board, Himachal Pradesh board और साथ में कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले Thermal Properties of Matter में हम क्या पढ़ेंगे, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसमें हीट के बारे में। तो मैं यहाँ पहले से ही काफ़ी यहाँ पे थ्योरी जो है इसमें, जो हम स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन जब किसी चैप्टर की करते हैं तो उसमें मैं थ्योरेटिकल पोर्शन यहाँ पे पहले से लिख दिया हुआ है ताकि हमारा टाइम ज़्यादा वेस्ट यहाँ पे ना हो। तो सबसे पहले क्या है, हीट। हीट स्टूडेंट्स क्या होती है, heat is a transfer of energy from a hot body to a cold body. आपको इतनी बात पता है कि हीट जो है वो हमेशा कहाँ से कहाँ ट्रांसफर होती है, एक हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी में ट्रांसफर होती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने क्या किया, आपने एक कप लिया टी का, टी का कप आपने फ्रिज के अंदर रखा, तो आप देखेंगे अगर उसका टेम्परेचर पहले ज़्यादा था तो आफ्टर कुछ टाइम के बाद जब आप उसे फ्रिज से बाहर निकालोगे तो उसका टेम्परेचर काफ़ी कम हो जाएगा और वो चाय जो है आपकी, वो जो टी है वो ठंडी हो जाएगी। इसका मतलब मैं यहाँ से कह सकता हूँ कि आपके पास अगर कोई भी एक लिक्विड है, उसका टेम्परेचर मान लो पहले अगर था 80 डिग्री सेल्सियस, तो बाद में उसका टेम्परेचर क्या हो गया, मान लो कम हो गया 40 डिग्री सेल्सियस। तो टेम्परेचर कम होने का मतलब क्या है कि यहाँ से यहाँ टेम्परेचर कम होने का मतलब क्या है कि एक एनर्जी का ट्रांसफर हुआ है, एक एनर्जी का क्या हुआ, ट्रांसफर हुआ हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी में, हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी में। तो मतलब पहले 80 डिग्री सेल्सियस पे था, अब क्या चला गया, 40 डिग्री सेल्सियस पे चला गया टेम्परेचर। ठीक है, तो टी वाले केस में भी सेम ऐसा ही होगा। अब इसको अगर हम मॉलिक्यूलर लेवल पे डिस्कस करें तो इसका मतलब क्या होता है, जैसे मैं आपको बोलूँ कि ये जो 80 डिग्री सेल्सियस पे जो भी आपकी चीज़ है, 80 डिग्री सेल्सियस पे जो भी आपका मटेरियल है, अगर उसके अंदर हम क्या देखें, छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स को देखें, तो इन मॉलिक्यूल्स की एक चीज़ आपने याद रखनी है कि अगर मैं टेम्परेचर बढ़ा दूं, अगर मैं टेम्परेचर बढ़ा दूं, मतलब अगर किसी चीज़ का टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो उसके अंदर जो भी मॉलिक्यूल्स या जो भी स्मॉल पार्टिकल्स होंगे उनकी काइनेटिक एनर्जी भी क्या होगी, हमेशा ज़्यादा होगी। ठीक है, क्योंकि हम 11th क्लास में kinetic theory of gases chapter पढ़ते हैं तो उसमें हम ये चीज़ सीखते हैं कि टेम्परेचर बढ़ाने पर जो काइनेटिक एनर्जी होती है गैस के मॉलिक्यूल्स की या फिर किसी भी पार्टिकल्स की, चाहे वो लिक्विड हो या कोई भी और अदर स्टेट हो, तो वो हमेशा बढ़ जाती है। तो टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या हुआ कि ये जो काइनेटिक एनर्जी थी ये लिक्विड वाले केस में क्या कर गई, इंक्रीज कर गई। ठीक है, अब अगर इसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज करेगी तो ऑब्वियसली हमें पता है कि ये क्या कर रहे होंगे, रैंडम मोशन जो इनका हो रहा होगा, रैंडमली मूव कर रहे होंगे, वो काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी से मूव कर रहे होंगे। अब क्या होगा, कि जब हम इसको एक ऐसी सराउंडिंग्स के अंदर ले जाएँगे, जब हम ऐसी सराउंडिंग्स के अंदर ले जाएँगे, जैसे मान लो रेफ्रिजरेटर के अंदर जो सराउंडिंग्स थी उसकी, उसका टेम्परेचर कम था, तो यानी कि अब क्या होगा कि ये जो ये जो जो स्मॉल पार्टिकल्स हैं, ये जब देखेंगे कि इनके आसपास क्या है, कम टेम्परेचर है, तो कम टेम्परेचर होने पर क्या हो जाएगा, अगर टेम्परेचर कम हो जाएगा तो ऑब्वियसली काइनेटिक एनर्जी भी घट जाएगी। तो काइनेटिक एनर्जी अब घटेगी, यानी कि अब जो रैंडम मोशन होगा इन पार्टिकल्स का वो पहले के मुकाबले में काफ़ी कम हो जाएगा, पहले के मुकाबले में काफ़ी कम हो जाएगा। तो यानी कि अब पार्टिकल्स का मोशन पहले से कम हो गया, तो मोशन कम हो गया तो इसका मतलब क्या है कि हीट का कुछ ट्रांसफ़र हो गया। हीट का ट्रांसफ़र कहाँ से कहाँ हुआ, एक हॉट बॉडी जो कि आपने एक टी रखी थी फ्रिज के अंदर, वहाँ से कोल्ड बॉडी में ट्रांसफ़र हो गया, यानी कि वो हीट सारी की सारी बाहर निकल गई, वो रेफ्रिजरेटर के अंदर जो हीट थी वो उस कप से बाहर चली गई। ठीक है, तो ये था इसका मॉलिक्यूलर लेवल पे आ, हमने बात कर ली। अब हम चलते हैं what is the modern concept of heat. Heat का मॉडर्न कंसेप्ट क्या है, क्या हम इसको पढ़ सकते हैं। तो देखो, एवरी सब्सटेंस कंटेन्स एटम्स और मॉलिक्यूल्स। हमें पता है कि हर एक सब्सटेंस के अंदर क्या होते हैं, एटम्स और मॉलिक्यूल्स होते हैं। तो इसका मतलब है कि वो continuously state of random motion में होंगे। जैसे आपको पता है कि अगर हम अगर हम सॉलिड्स की बात करते हैं तो सॉलिड्स में क्या होता है, सॉलिड्स में क्या होता है कि अगर आपके पास कोई एक सॉलिड बॉडी है तो इसके अंदर जो भी एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स या जो स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं वो हमेशा रैंडम मोशन करते हैं। वो हमेशा क्या करते हैं, रैंडम मोशन करते हैं। और ये जो मोशन होता है वो कैसा होता है कि वो अपनी मीन पोजीशन पर ही वाइब्रेट करते हैं। जैसे मान लो एक मेरे पास सॉलिड बॉडी है, तो सॉलिड बॉडी में क्या होगा कि एक पार्टिकल है वो अपनी मीन पोजीशन यानी कि जो उसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन है उस पर क्या कर रहा होगा, ऐसे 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 वाइब्रेट कर रहा होगा, अप एंड डाउन मोशन में वाइब्रेट कर रहा होगा, या फिर टू एंड फ्रो वाइब्रेट भी कर सकता है। तो ये हमारा कौन सा केस आ गया, सॉलिड वाले केस में। लेकिन लेकिन अगर मैं लिक्विड और गैसेस की बात करूँ तो लिक्विड्स और गैसेस में भी क्या करते हैं मॉलिक्यूल्स जो है वो रैंडमली मोशन करते हैं। क्या करते हैं, रैंडमली मोशन करते हैं। इसके बारे में डिटेल में डिस्कशन हम काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस वाले चैप्टर में करेंगे। ठीक है, तो अब देखो, तो हर एक किसी भी स्टेट की अगर हम बात करें तो स्टेट ऑफ रैंडम मोशन जो है वो पार्टिकल्स का हमें देखने को मिलता है। अब चाहे वो सॉलिड हो, चाहे लिक्विड हो, चाहे गैस हो। और हमें इतनी चीज़ पता होनी चाहिए कि जो हीट का ट्रांसफ़र होता है वो हम तीनों स्टेट्स में यहाँ पे पढ़ते हैं, सॉलिड में भी पढ़ते हैं, लिक्विड भी पढ़ते हैं और गैस में भी पढ़ते हैं। तो हर किसी स्टेट में अलग अलग टाइप का मोशन जो है वो होता है। जैसे वाइब्रेशनल मोशन हो सकता है, सॉलिड्स के अंदर हो सकता है वाइब्रेशनल मोशन, ऐसे अदर मोशन कैसे हो सकता है, ट्रांसलेशनल मोशन हो सकता है, रोटेशनल मोशन हो सकता है, जिसको हम बाद में डिग्रीज ऑफ फ्रीडम के रिस्पेक्ट में भी पढ़ेंगे, बट वो हम काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में इसमें डिटेल में बात करेंगे। आगे देखिए, depending upon the nature of substance it has three types of energy. अब हमें इतनी बात पता है कि अगर मेरे पास कोई एक लिक्विड है तो उस लिक्विड के अंदर, अगर उस लिक्विड के अंदर पार्टिकल्स मोशन कर रहे हैं वो, तो वो तीन टाइप के मोशन करेंगे। कौन कौन से कर सकते हैं, देखो, ट्रांसलेशनल, रोटेशनल और वाइब्रेशनल। ट्रांसलेशनल, रोटेशनल और वाइब्रेशनल, यानी कि तीन टाइप के जो मोशन होंगे उसी तीन टाइप की एनर्जी भी होगी। कौन कौन सी, Translational kinetic energy, rotational kinetic energy and vibrational kinetic energy. तो तीन टाइप की यहाँ पे एनर्जी हमें देखने को मिलेगी। उसके बाद when a substance is heated total thermal energy increases. अब इसका क्या मतलब है? जब भी आप किसी सब्सटेंस को हीट करते हो, जब भी आप किसी सब्सटेंस को हीट करते हो तो उसकी टोटल थर्मल एनर्जी बढ़ जाती है। अब देखो वो सब्सटेंस कोई भी हो सकता है, वो सब्सटेंस कोई भी हो सकता है। जैसे मान लो सॉलिड है तो सॉलिड में वाइब्रेशनल मोशन होता है, तो यानी कि उसकी वाइब्रेशनल काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। उसकी क्या बढ़ जाएगी? वाइब्रेशनल काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। जब आप उसे हीट करोगे, मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट जो है, वाइब्रेशन है, वो ज़्यादा तेज हो जाएगा। Same thermal energy, total thermal energy का मतलब है कि जो ये तीनों एनर्जीज हैं, ट्रांसलेशनल, रोटेशनल और वाइब्रेशनल, इन तीनों को हम ऐड ऑन कर देंगे तो हमारे पास टोटल थर्मल एनर्जी हो जाएगी। और वो सब्सटेंस पे डिपेंड करता है कि सब्सटेंस कौन सा है, लिक्विड होगा या गैस होगा या सॉलिड होगा। तो ये था हमारा बेसिक पार्ट और मॉडर्न कंसेप्ट ऑफ हीट कि कैसे हमारे पास तीन टाइप्स की काइनेटिक एनर्जी होती है और हीट को बढ़ाने पर ये तीनों एनर्जी जो है वो रैंडमली अलग-अलग स्टेट ऑफ में, स्टेट जो है वो केसेस में उसमें बढ़ सकती है। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक की। तो नेक्स्ट टॉपिक क्या है कि हीट की जो यूनिट्स हैं वो क्या होती हैं। तो हीट की हमारे पास जो यूनिट है वो क्या है, सीजीएस में अगर देखा जाए तो इसकी यूनिट होती है कैलोरी। क्या होती है इसकी यूनिट? कैलोरी। कैलोरी को आप शॉर्ट में कैसे लिख सकते हो, सी एल। नेक्स्ट है कि कैलोरी की डेफिनेशन क्या होगी। So what is the definition of calorie? It is the amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of water through 1 degree Celsius. यानी कि अगर हमारे पास, अगर हमारे पास मान लो 1 ग्राम वाटर का हमने 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इंक्रीज करना है, 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर क्या करना है, इंक्रीज करना है, किसका, 1 ग्राम वाटर का। 1 ग्राम वाटर का 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर अगर आपको बढ़ाना है तो उसके लिए आपको जितनी हीट की रिक्वायरमेंट होगी, उसके लिए आपको जितनी हीट की रिक्वायरमेंट होगी, that is called your 1 calorie, that is called your 1 calorie. समझ गया मेरी बात को? आपके पास 1 ग्राम पानी है, आपको 1 से 2 पर लेके जाना है, सॉरी आपके पास 1 ग्राम वाटर है ना, और आपको उसका टेम्परेचर 1 डिग्री सेल्सियस से 2 डिग्री सेल्सियस पे लेके जाना है, तो जिस जितनी उसको हीट लगेगी, जितनी हीट उसको चाहिए, that is called your 1 calorie heat. ठीक है, नेक्स्ट 1 कैलोरी जो है उसको जूल में लिखना हो तो कितने लिखेंगे, 4.186 जूल। कितने लिखेंगे, 4.186 जूल। ठीक है, तो ये आपने वैल्यू याद रखनी है, न्यूमेरिकल्स में ये वैल्यू काम आ सकती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या है, एसआई यूनिट क्या होती है जूल। एसआई यूनिट क्या होती है हीट की, that is joule. SI unit क्या होती है हीट की, जूल होती है। चलिए आगे हम बात करते हैं, वर्क जो है हमारे पास, वर्क जो है हमारे पास ये एक मैकेनिकल प्रोसेस है। ये क्या है, एक मैकेनिकल प्रोसेस है। क्या मैकेनिकल का मतलब हुआ अभी बताता हूं मैं आपको। पहले यहां देखो, हीट को मैंने क्या लिखा है, non mechanical. Heat non mechanical होती है, वर्क एक मैकेनिकल प्रोसेस होता है।
अच्छा, वर्क की यूनिट भी एसआई में जूल होती है, क्या ये बात सच है? वर्क की यूनिट और हीट की यूनिट एसआई में हमेशा जूल होती है। जैसे हम यूनिट्स एंड डायमेंशंस में जब इसके डायमेंशंस निकालते हैं तो दोनों की डायमेंशंस क्या आती हैं? दोनों की डायमेंशंस क्या आती हैं बेटा? दोनों की डायमेंशंस आती हैं M L two T minus two. दोनों की डायमेंशन सेम होती हैं, मतलब हीट की भी और वर्क की भी दोनों की डायमेंशंस क्या होती है? M L two T minus two. तो इनकी यूनिट भी क्या होती है? जूल होती है एसआई सिस्टम में, ठीक है। अगर इसकी जूल यूनिट है और इसकी भी जूल, इसकी भी यूनिट जो है वो जूल है, तो दोनों में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस यही है कि ये मैकेनिकल प्रोसेस है, ये नॉन मैकेनिकल प्रोसेस है। मैकेनिकल प्रोसेस का मतलब क्या होता है? देखिए, जूल जो हमारे पास, जूल जो एक साइंटिस्ट था, उसने अपना एक जूल्स मैकेनिकल इक्विवेलेंट दिया था। उसने अपने क्या दिया था? एक जूल्स मैकेनिकल इक्विवेलेंट दिया था। इसका मतलब क्या होता है कि फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे पास एक सिस्टम है, फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे पास एक सिस्टम है, इसके बारे में हम डिटेल में थर्मोडायनेमिक्स में बात करेंगे। अगर मेरे पास एक सिस्टम है और अगर मैं उस सिस्टम पे वर्क डन कर रहा हूँ, अगर मैं उस सिस्टम पे वर्क डन कर रहा हूँ, तो वो वर्क डन जो है वो उस सिस्टम के अंदर हीट की फॉर्म में स्टोर हो जाता है। वो वर्क डन उस सिस्टम के अंदर हीट की फॉर्म में स्टोर हो जाता है, ठीक है। अब वो जो हीट है ना, अब वो जो हीट है वो उसके अंदर इंटरनल एनर्जी की फॉर्म में स्टोर हो जाती है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं तो मान लो कि ये आपके पास एक पिस्टन है और ये आपके पास कोई कंटेनर है, इसके अंदर मान लो कोई क्या है, इसके अंदर मान लो कोई भी आपके पास गैस है। तो आप ऊपर से जब प्रेशर ऊपर से फोर्स लगाओगे तो नीचे की तरफ वर्क डन होगा, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट dx होगी, है ना, क्योंकि फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, वर्क डन। तो जब ये अंदर की तरफ दबेगा तो जो अंदर वाला सिस्टम होगा उसकी क्या बढ़ जाएगी, इंटरनल एनर्जी बढ़ जाएगी। इंटरनल एनर्जी बढ़ने का मतलब है कि उसके अंदर अपनी हीट, हीट जो है उसकी वो भी बढ़ जाएगी। तो यानी कि जब हम किसी सिस्टम पर काम करते हैं और उसकी, उसके अंदर हीट प्रोड्यूस हो जाए तो this is your, this is your mechanical process, this is your mechanical process. यहाँ से अगर मैं डायरेक्टली पोर्शन के साइन को हटाऊं तो जे एक कांस्टेंट आ जाता है। इस जे को हम क्या कहते हैं, इस जे को कहते हैं जूल्स मैकेनिकल इक्विवेलेंट। क्या कहते हैं, जूल्स मैकेनिकल इक्विवेलेंट। जे को हम क्या लिख सकते हैं, डब्ल्यू अपॉन क्यू। जे को क्या लिख सकते हैं, डब्ल्यू अपॉन क्यू लिख सकते हैं। ये, ये थोड़ी सी बात आपको समझ आ गई। दूसरी बात, हीट जो है वो एक नॉन मैकेनिकल प्रोसेस है, मतलब इसके अंदर आपको कोई भी वर्क डन नहीं करना पड़ेगा, इसके अंदर हमें कोई भी वर्क डन नहीं करना पड़ेगा, हीट अपने आप ट्रांसफ़र होती है। It is a transfer of energy. और ये ट्रांसफ़र एनर्जी क्यों होती है, क्योंकि जो अन-, जो पार्टिकल्स होते हैं, एटम्स मॉलिक्यूल्स होते हैं, उनका रैंडम मोशन हो रहा होता है। तो इस वजह से क्या होता है, आपके पास जो नॉन मैकेनिकल प्रोसेस है हीट, और वर्क क्या है, मैकेनिकल प्रोसेस। तो स्टूडेंट्स आगे हम बात करते हैं थर्मामीटर्स के बारे में। तो थर्मामीटर्स के बारे में आपने काफ़ी सुना होगा। तो what is basically thermometer? So a device that are use to measure the temperature. एक ऐसी डिवाइस जो कि टेम्परेचर को मेजर करने के काम आती है।
अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि जो हमारे पास थर्मामीटर होता है जो नॉर्मली हम यूज़ करते हैं वो किस चीज़, उसके अंदर क्या चीज़ हम फील करते हैं। तो आपको पता होगा कि हम ज़्यादातर मरकरी थर्मामीटर का यूज़ करते हैं, ठीक है। अच्छा, तो हम आगे क्या बोलेंगे कि it is based upon the principle. कौन, किसकी बात कर रहे हैं? थर्मामीटर की बात कर रहे हैं। थर्मामीटर जो होता है वो एक प्रिंसिपल के ऊपर बेस्ड होता है जिसकी कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं, that have या that have कर लो यहाँ पे, that have some physical properties of system change as the temperature changes. देखिए इसका मतलब क्या है, इस पूरी लाइन का मतलब क्या है कि जो थर्मामीटर्स होते हैं वो एक प्रिंसिपल के ऊपर बेस्ड होता है जिनकी कुछ, जिनकी कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं, ठीक है। That some physical properties of system have हटा ही लेते हैं ऐसे, ठीक है ना, सेंस बन रही है। That some physical properties of the system change as the temperature changes. जैसे मान लो कि आपके पास एक लिक्विड है, तो लिक्विड जो है जब आप उस लिक्विड को क्या करोगे, जब आप उस लिक्विड को हीट करोगे तो उस लिक्विड की कोई ना कोई फिजिकल प्रॉपर्टी चेंज होगी। जब उस लिक्विड की फिजिकल प्रॉपर्टी चेंज होगी तभी आपको पता लगेगा कि टेम्परेचर राइज हुआ है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे बात करूं एक सॉलिड ऑब्जेक्ट है, अगर मैं आपसे बात करूं एक सॉलिड बॉडी है, तो आप सॉलिड बॉडी को जब हीट करोगे, जब सॉलिड बॉडी को हीट करोगे तो आपको कैसे पता लगेगा कि उस, उसके अंदर जो है वो हीट बढ़ गई, उसका टेम्परेचर बढ़ गया है। तो कोई ना कोई आप चीज़ देखोगे, कुछ ऑब्जर्व करोगे, कोई फिजिकल प्रॉपर्टी आपको, अ, आपके सामने आएगी तभी तो आप बता पाओगे ना। तो सॉलिड क्या करता है, एक्सपेंड करता है। इसकी सबसे बड़ी एग्जाम्पल है, जैसे आपने रेलवे ट्रैक्स देखे होंगे, तो रेलवे ट्रैक जो होता है ना इस तरीके से, उसके बीच में क्या होता है, थोड़ा सा गैप छोड़ा रखा होता है ऐसे, ठीक है, क्योंकि जब गर्मी आती है तो गर्मियों में क्या होता है कि उनके भी वो एक्सपैंड होना शुरू हो जाते हैं। तो एक्सपैंड होने से क्या होता है कि, अ, बीच में गैप छोड़ा होता है ताकि जो रेलवे ट्रैक है वो बेंड ना हो जाए ऊपर से, और ये गैप जो है गर्मियों के टाइम में वो फिल हो जाता है, ठीक है, ताकि एक्सपेंडिंग के टाइम में कोई दिक्कत ना हो ट्रैक में, ट्रैक जो है वो अपनी पोजीशन से डिसलोकेट ना हो जाए, ठीक है। इतनी बात क्लियर होगी। <clears throat> अच्छा, अब वो जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हो सकती हैं वो क्या-क्या हो सकती हैं। अब सॉलिड का तो मैंने आपको बता दिया है ना, तो लेकिन अगर मान लो लिक्विड है तो लिक्विड का क्या चीज़ चेंज होगा। जैसे आप देखते हो कि थर्म-, मरकरी का थर्मामीटर होता है तो उसमें आप क्या देखते हो कि मरकरी जो है जब टेम्परेचर बढ़ता है तो मरकरी का जो लेवल है वो ऊपर की तरफ बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, इस तरीके से होता है ना। तो मतलब कहीं ना कहीं उसका वॉल्यूम चेंज होता है, कहीं ना कहीं उसका वॉल्यूम चेंज होता है कि नहीं होता है, बोलो, होता है चेंज। तो देखो ये जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, ये जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं वो कौन-कौन सी हो सकती हैं। तो देखो वॉल्यूम ऑफ अ लिक्विड, किसी लिक्विड का वॉल्यूम बदल सकता है क्योंकि मरकरी ऊपर की तरफ जाता है बढ़ते हुए, ठीक है। लेंथ ऑफ अ सॉलिड, किसी सॉलिड की लंबाई बढ़ सकती है अगर आप उसको हीट दोगे तो, अगर उसका टेम्परेचर बढ़ेगा तो। Next, pressure of a gas at constant volume and volume of a gas at constant pressure. ये दोनों पॉइंट जो मैंने लिखे हैं, ये दोनों पॉइंट जो मैंने लिखे हैं इसको हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। पहला कौन सा है, प्रेशर किसी गैस का कांस्टेंट वॉल्यूम पे।
जैसे मान लो कि आपके पास क्या है कि एक थर्मामीटर है, तो उसके अंदर आपने गैस फिल कर दी। क्या फिल कर दी? गैस फिल कर दी। और जब गैस पूरे थर्मामीटर को ऑक्यूपाई कर लेगी तो क्या उसके बाद, क्या उसके उस टाइम पर जब वो पूरे थर्मामीटर को ऑक्यूपाई कर लेगी कि तो क्या उस टाइम पर हमारा वॉल्यूम जो है गैस का वो कांस्टेंट हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा। तो वो केस हम आप आगे देखेंगे, ठीक है। और एक है volume of gas at constant pressure. आप प्रेशर कांस्टेंट कर दो और वॉल्यूम ऑफ गैस अगर बढ़ना शुरू हो जाए तो वो भी एक फिजिकल प्रॉपर्टी में आ जाएगा। ये चार फिजिकल प्रॉपर्टी हैं जिसको देखकर हमें पता लगेगा कि भाई हाँ, बॉडी में टेम्परेचर बढ़ रहा है, बॉडी में हीट जो है वो आ रही है। नेक्स्ट बात करते हैं मरकरी थर्मामीटर को हम अच्छे तरीके से जानते हैं कि मरकरी थर्मामीटर क्या होता है, हम अपने देखा है हमने कई बार अपने घरों में, है ना, या डॉक्टर्स के पास। तो क्या है कि इसके अंदर change in volume of liquid होता है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि मरकरी जो है हीट करने पर क्या होगा, ऊपर की तरफ वो एक्सपेंड होगा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि उसकी वॉल्यूम जो है वो चेंज हो जाएगी, change in volume of liquid हो जाएगा। इतनी बात तो आपको क्लियर है। अब देखो, लेकिन क्या है कि every liquid expands at different different temperature. अब देखो, मान लो मेरे पास एक थर्मामीटर है, उसके अंदर क्या है, उसके अंदर मरकरी है, मैंने उसको हीट किया, वो एक्सपेंड हुआ। अगर मैं कोई और लिक्विड ले लेता वो भी एक्सपेंड होता, कोई और लेता तो वो भी एक्सपेंड होता, लेकिन सब लिक्विड्स का जो एक्सपेंशन होता है अलग अलग टेम्परेचर पे वो डिफरेंट डिफरेंट होता है, ठीक है। तो देखो क्या लिखा है, every liquid expands at different different temperature. सारे लिक्विड डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर पे क्या होते हैं, एक्सपेंड होते हैं। तो ये तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी फिर। तो इसीलिए, इसीलिए क्या किया गया कि साइंटिस्ट के द्वारा एक यूनिवर्सल सोचा गया कि अगर हमें एक यूनिवर्सल टेम्परेचर, यूनिवर्सल थर्मामीटर बनाना है, अगर हमें एक यूनिवर्सल थर्मोमीटर बनाना है, ठीक है, तो हम ऐसा क्या करें, तो हम ऐसा क्या करें। तो इसी के बाद फिर हमने एक थर्मोमीटर को इंट्रोड्यूस किया जिसके अंदर हम बेसिकली गैस को फिल करते हैं। क्या फिल करते हैं? गैस को फिल करते हैं, ठीक है, जिसको हम बाद में बोलेंगे एब्सोल्यूट टेम्परेचर वाला थर्मामीटर। कि एब्सोल्यूट टेम्परेचर वाला थर्मामीटर कौन सा होता है, तो उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन फिलहाल की याद रखना कि एक बड़ी प्रॉब्लम है कि एवरी, हर एक लिक्विड अलग अलग टेम्परेचर पर एक्सपेंड करता है, तो इसका तो रीडिंग जो गड़बड़ हो जाएगी। तो इसीलिए, इसीलिए क्या होगा, जैसे मान लो कि एक थर्मामीटर में आपको 40 डिग्री सेल्सियस रीडिंग आ रही है मरकरी वाले थर्मामीटर में, लेकिन अगर आप मरकरी का कोई और लिक्विड ले लेते हो ना, कोई और लिक्विड, तो उसमें रीडिंग कुछ और आ जाएगी, तो दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए हमने क्या सोचा कि एक universal gas thermometer, universal thermometer का इंट्रोड्यूस करते हैं, वो बेसिकली हम गैस से बना हुआ थर्मामीटर जो है वो यूज़ करेंगे।